ICSE ने प्रसिद्ध कहानीकार कृष्ण चंद्र की कहानी जामुन का पेड़ को दसवीं कक्षा के पाठ्यक्रम से हटा दिया है। काउंसिल का कहना है कि यह दसवीं के विद्यार्थियों के लिए उपयुक्त नहीं है। Council for the Indian School Certification Examination ने बोर्ड के इम्तिहानों से महज तीन महीने पहले यह फैसला लिया। दी टेलीग्राफ के अनुसार ICSE काउंसिल की ओर से जारी एक नोटिस में बताया गया कि 2020-21 में बोर्ड की परीक्षा देने वाले विद्यार्थियों से इस कहानी के प्रश्न नहीं किए जाएँगे। काउंसिल के सेक्रेटरी और मुख्य कार्यकारी गेरी अराथुन ने अखबार को बताया कि कहानी को इसलिए हटाया गया क्योंकि यह दसवीं के विद्यार्थियों के लिए उपयुक्त नहीं थी। हालाँकि उन्होंने इसका कारण नहीं बताया, न ही यह बताया कि इस पर किसके द्वारा आपत्ति दर्ज कराई गई थी। साठ के दशक में लिखी गई चंदर की यह कहानी साल 2015 से ICSE के पाठ्यक्रम में थी। कहानी व्यंग्यात्मक शैली में लिखी गई है, जहाँ एक पेड़ के गिरने पर उसके नीचे दबे व्यक्ति को निकालने के लिए की जा रही सरकारी कार्रवाई के बारे में बताया गया है, जो देश में सरकारी विभागों के काम करने के तौर तरीकों पर सवाल उठाती है। अब आइए एक नज़र डालते हैं इस कहानी पर और जानते हैं कि आखिर क्या है इस कहानी में, जिससे ICSE काउंसिल को इतना डर था कि उसे पाठ्यक्रम से हटाना पड़ा। रात को बड़े ज़ोर का आंधी चला। सेक्रेटरिएट के लॉन में जामुन का एक दरख्त गिर पड़ा। सुबह जब माली ने देखा तो इसे मालूम पड़ा कि दरख्त के नीचे एक आदमी दबा पड़ा है। माली दौड़ा दौड़ा चपरासी के पास गया। चपरासी दौड़ा दौड़ा क्लर्क के पास गया। क्लर्क दौड़ा दौड़ा सुपरिटेंडेंट के पास गया। सुपरिटेंडेंट दौड़ा दौड़ा बाहर लॉन में आया। मिनटों में गिरे हुए दरख्त के नीचे दबे हुए आदमी के इर्द गिर्द मजमा इकट्ठा हो गया। बेचारा जामुन का पेड़ कितना फलदार था। एक क्लर्क बोला, इसकी जामुन कितनी रसीली होती थी। दूसरा क्लर्क बोला, मैं फलों के मौसम में झोली भर के ले जाता था। मेरे बच्चे इसकी जामुनें कितनी खुशी से खाते थे। तीसरे क्लर्क ने तकरीबन रुआंसे होकर कहा, मगर ये आदमी? माली ने दबे हुए आदमी की तरफ़ इशारा किया। हाँ ये आदमी। सुपरिटेंडेंट सोच में पड़ गया। पता नहीं ज़िंदा है कि मर गया। एक चपरासी ने पूछा, मर गया होगा? इतना भारी तना जिसकी पीठ पर गिरे वो बच कैसे सकता है? दूसरा चपरासी बोला, नहीं, मैं ज़िंदा हूँ। दबे हुए आदमी ने बमुश्किल कराहते हुए कहा, ज़िंदा है? एक क्लर्क ने हैरत से कहा, दरख्त को काट कर इसे निकाल लेना चाहिए। माली ने मशवरा दिया, मुश्किल मालूम होता है। एक काहिल और मोटा चपरासी बोला, दरख्त का तना बहुत भारी और वजनी है। क्या मुश्किल है? माली बोला, अगर सुपरिटेंडेंट साहब हुक्म दें तो अभी पंद्रह बीस माली, चपरासी और क्लर्क ज़ोर लगाकर दरख्त के नीचे से दबे हुए आदमी को निकाल सकते हैं। माली ठीक कहता है। बहुत से क्लर्क एक साथ बोल पड़े, ज़ोर लगाओ, हम तैयार हैं। एकदम बहुत से लोग दरख्त को काटने पर तैयार हो गए। ठहरो, सुपरिटेंडेंट बोला, मैं अंडर सेक्रेटरी से मशविरा कर लूँ। सुपरिटेंडेंट अंडर सेक्रेटरी के पास गया, अंडर सेक्रेटरी डिप्टी सेक्रेटरी के पास गया, डिप्टी सेक्रेटरी जॉइंट सेक्रेटरी के पास गया, जॉइंट सेक्रेटरी चीफ सेक्रेटरी के पास गया। चीफ सेक्रेटरी ने जॉइंट सेक्रेटरी से कुछ कहा, जॉइंट सेक्रेटरी ने डिप्टी सेक्रेटरी से कुछ कहा, डिप्टी सेक्रेटरी ने अंडर सेक्रेटरी से कुछ कहा। एक फ़ाइल बन गई, फ़ाइल चलने लगी, फ़ाइल चलती रही। इसी में आधा दिन गुजर गया।
दोपहर को खाने पर दबे हुए आदमी के इर्द गिर्द बहुत भीड़ हो गई थी। लोग तरह तरह की बातें कर रहे थे। कुछ मनचले क्लर्कों ने मामले को अपने हाथ में लेना चाहा। वो हुकूमत के फैसले का इंतज़ार किए बगैर दरख्त को खुद से हटाने का तहैया कर रहे थे कि इतने में सुपरिटेंडेंट फ़ाइल ले भागा भागा आया। बोला, हम लोग खुद से इस दरख्त को यहाँ से हटा नहीं सकते। हम लोग वाणिज्य विभाग से संबंधित हैं और यह दरख्त का मामला है जो कृषि विभाग में है। इसलिए मैं इस फ़ाइल को अर्जेंट मार्क करके कृषि विभाग में भेज रहा हूँ। वहाँ से जवाब आते ही इसको हटवा दिया जाएगा। दूसरे दिन कृषि विभाग से जवाब आया कि दरख्त हटवाने की ज़िम्मेदारी वाणिज्य विभाग पर लागू होती है। यह जवाब पढ़कर वाणिज्य विभाग को गुस्सा आ गया। उन्होंने फ़ौरन लिखा कि पेड़ों को हटवाने या कटवाने की ज़िम्मेदारी कृषि विभाग पर लागू होती है। वाणिज्य विभाग का इससे कोई ताल्लुक नहीं है। दूसरे दिन भी फ़ाइल चलती रही। शाम को जवाब भी आ गया। हम इस मामले को हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट के सुपुर्द कर रहे हैं, क्योंकि यह एक फलदार दरख्त का मामला है और एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट को सिर्फ़ अनाज और खेतीबाड़ी के मामलों में फैसला करने का अधिकार है। जामुन का पेड़ एक फलदार पेड़ है, इसलिए पेड़ हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट के अधिकार में आता है। रात को माली ने दबे हुए आदमी को दाल भात खिलाया। हालाँकि लॉन के चारों तरफ़ पुलिस का पहरा था कि कहीं लोग कानून को अपने हाथ में लेके दरख्त को खुद से हटवाने की कोशिश न करें, मगर एक पुलिस कांस्टेबल को रहम आ गया और इसने माली को दबे हुए आदमी को खाना खिलाने की इजाज़त दे दी। माली ने दबे हुए आदमी से कहा, तुम्हारी फ़ाइल चल रही है, उम्मीद है कि कल तक फैसला हो जाएगा। दबा हुआ आदमी कुछ ना बोला। माली ने पेड़ के तने को गौर से देखकर कहा, हैरत गुजरी कि तना तुम्हारे कूल्हे पर गिरा, अगर कमर पर गिरता तो रीढ़ की हड्डी टूट जाती। दबा हुआ आदमी फिर भी कुछ ना बोला। माली ने फिर कहा, तुम्हारा यहाँ कोई वारिस हो तो मुझे उसका अता पता बताओ, मैं उसे खबर देने की कोशिश करूँगा। मैं लावारिस हूँ, दबे हुए आदमी ने बड़ी मुश्किल से कहा। माली अफसोस ज़ाहिर करते हुए वहाँ से हट गया। तीसरे दिन हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट से जवाब आ गया। बड़ा कड़ा जवाब था और व्यंग्यपूर्ण। हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट का सेक्रेटरी अदबी मिजाज का आदमी मालूम होता था। इसने लिखा था, हैरत है, इस समय जब दरख्त उगाओ स्कीम बड़े पैमाने पर चल रही है, हमारे मुल्क में ऐसे सरकारी अफसर मौजूद हैं जो दरख्त काटने का मशवरा देते हैं, वो भी एक फलदार दरख्त को और फिर जामुन के दरख्त को, जिसकी फल आवाम बड़ी चाव से खाते हैं। हमारा महकमा किसी हालत में इस फलदार दरख्त को काटने की इजाज़त नहीं दे सकता। अब क्या किया जाए? एक मनचले ने कहा, अगर दरख्त काटा नहीं जा सकता तो इस आदमी को काट कर निकाल लिया जाए। ये देखिए, उसी आदमी ने इशारे से बताया, अगर इस आदमी को बीच में से यानी धड़ के मुकाम से काटा जाए तो आधा आदमी इधर से निकल आएगा और आधा आदमी उधर से बाहर आ जाएगा और दरख्त वहीं का वहीं रहेगा। मगर इस तरह से तो मैं मर जाऊँगा, दबे हुए आदमी ने एहतजाज किया। ये भी ठीक कहता है, एक क्लर्क बोला। आदमी को काटने वाली तजवीज़ पेश करने वाले ने कड़ा विरोध किया। आप जानते नहीं हैं, आजकल प्लास्टिक सर्जरी के ज़रिए धड़ के मुकाम पर इस आदमी को फिर से जोड़ा जा सकता है। अब फ़ाइल को मेडिकल डिपार्टमेंट में भेज दिया गया। मेडिकल डिपार्टमेंट ने फ़ौरन इस पर एक्शन लिया और जिस दिन फ़ाइल मिली उसने उसी दिन इस महकमे का सबसे काबिल प्लास्टिक सर्जन तहकीकात के लिए भेज दिया। सर्जन ने दबे हुए आदमी को अच्छी तरह टटोल कर उसकी सेहत देखकर खून का दबाव, सांस की आमदोरफ्त, दिल और फेफड़ों की जाँच करके रिपोर्ट भेज दी कि इस आदमी का प्लास्टिक सर्जरी का ऑपरेशन हो सकता है और ऑपरेशन कामयाब भी हो जाएगा, मगर आदमी मर जाएगा। लिहाजा यह तजवीज़ भी रद्द कर दी गई। रात को माली ने दबे हुए आदमी के मुख में खिचड़ी के लुकमे डालते हुए उसे बताया, अब मामला ऊपर चला गया है। सुना है कि सेक्रेटरिएट के सारे सेक्रेटरियों की मीटिंग होगी। इसमें तुम्हारा केस रखा जाएगा। उम्मीद है सब काम ठीक हो जाएगा। दबा हुआ आदमी एक आह भरकर आहिस्ते से बोला, हमने माना कि तगाफुल ना करोगे, लेकिन खाक हो जाएँगे हम तुमको खबर होने तक। माली ने अचंभे से मुँह में उंगली दबाई, हैरत से बोला, क्या तुम शायर हो? दबे हुए आदमी ने आहिस्ते से सिर हिला दिया। दूसरे दिन माली ने चपरासी को बताया। चपरासी ने क्लर्क को और क्लर्क ने हेड क्लर्क को। थोड़े ही अरसे में सेक्रेटरिएट में यह बात फैल गई कि दबा हुआ आदमी शायर है। बस फिर क्या था? लोग ज़ोर दरजोक शायर को देखने के लिए आने लगे। इसकी खबर शहर में फैल गई और शाम तक मोहल्ले मोहल्ले से शायर जमा होना शुरू हो गए। सेक्रेटरिएट का लॉन भांति भांति के शायरों से भर गया। सेक्रेटरिएट के कई क्लर्क और अंडर सेक्रेटरी तक जिन्हें अदब और शायर से लगाव था, रुक गए। कुछ शायर दबे हुए आदमी को अपनी गजलें और नज़में सुनाने लगे। कई क्लर्क इससे अपनी गजलों पर इस्लाह लेने के लिए मुसिर होने लगे। जब ये पता चला कि दबा हुआ आदमी शायर है तो सेक्रेटरिएट की सब कमेटी ने फैसला किया कि चूँकि दबा हुआ आदमी एक शायर है, लिहाजा इस फ़ाइल का ताल्लुक ना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट से है, ना हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट से, बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ़ कल्चरल डिपार्टमेंट से है। कल्चरल डिपार्टमेंट से गुजारिश की गई कि जल्द से जल्द इस मामले का फैसला करके इस बदनसीब शायर को इस छाँव देने वाले पेड़ से रिहाई दिलाई जाए। फ़ाइल कल्चरल डिपार्टमेंट के मुख्तलिफ़ शुआबों से गुजरती हुई अदबी अकादमी के सेक्रेटरी के पास पहुँची। बेचारा सेक्रेटरी इसी वक्त अपनी गाड़ी में सवार होकर सेक्रेटरिएट पहुँचा और दबे हुए आदमी से इंटरव्यू लेने लगा। तुम शायर हो? इसने पूछा। जी हाँ। दबे हुए आदमी ने जवाब दिया। क्या तखल्लुस रखते हो? अवस। अवस? सेक्रेटरी ज़ोर से चीखा। क्या तुम वही हो जिसका मजमुआ कलाम अवस के फूल हाल ही में प्रकाशित हुआ है? दबे हुए शायर ने इस बात में सिर हिलाया। क्या तुम हमारी अकादमी के मेंबर हो? सेक्रेटरी ने पूछा। नहीं, हैरत है। सेक्रेटरी ज़ोर से चीखा। इतना बड़ा शायर अवस के फूल का लेखक और हमारी अकादमी का मेंबर नहीं है? उफ उफ, कैसी गलती हो गई हमसे। कितना बड़ा शायर और कैसे गोशिया गुमनामी में दबा पड़ा है। गोशिया गुमनामी में नहीं, बल्कि एक दरख्त के नीचे दबा हुआ। बराहे करम मुझे इस पेड़ के नीचे से निकालिए। अभी बंदोबस्त करता हूँ। सेक्रेटरी फ़ौरन बोला और फ़ौरन जाकर इसने अपने महकमे में रिपोर्ट पेश की। दूसरे दिन सेक्रेटरी भागा भागा शायर के पास आया और बोला, मुबारक हो, मिठाई खिलाओ। हमारी सरकारी अकादमी ने तुम्हें अपनी केंद्रीय समिति का मेंबर चुन लिया है। ये लो परवाना इंतखाब। मगर मुझे इस दरख्त के नीचे से तो निकालो। दबे हुए आदमी ने कराह कर कहा। उसकी सांस बड़ी मुश्किल से चल रही थी और उसकी आँखों से मालूम होता था कि वह काफ़ी तकलीफ़ में है। ये हम नहीं कर सकते, सेक्रेटरी ने कहा। जो हम कर सकते थे, वो हमने कर दिया है। बल्कि हम तो यहाँ तक कर सकते हैं कि अगर तुम मर जाओ तो तुम्हारी बीवी को वजीफा दिला सकते हैं। अगर तुम दरख्वास्त दो तो हम ये भी कर सकते हैं। मैं मैं अभी ज़िंदा हूँ।
शायर रुक रुक कर बोला, मुझे ज़िंदा रखो। मुसीबत यह है, सरकारी अकादमी का सेक्रेटरी हाथ मलते हुए बोला, हमारा महकमा सिर्फ़ कल्चर से मुताल्लुक है। इसके लिए हमने फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को लिख दिया है, अर्जेंट लिखा है। शाम को माली ने आकर दबे हुए आदमी को बताया कि कल फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के आदमी आकर इस दरख्त को काट देंगे और तुम्हारी जान बच जाएगी। माली बहुत खुश था कि दबे हुए आदमी की सेहत जवाब दे रही थी, मगर वो किसी न किसी तरह अपनी ज़िंदगी के लिए लड़े जा रहा है। कल तक, सुबह तक, किसी न किसी तरह इसे ज़िंदा रहना है। दूसरे दिन जब फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के आदमी आरी कुल्हाड़ी लेकर पहुँचे तो इनको दरख्त काटने से रोक दिया गया। मालूम यह हुआ कि महकमा खारजा यानी विदेश विभाग से हुक्म आया है कि इस दरख्त को ना काटा जाए। वजह यह थी कि इस दरख्त को 10 साल पहले हुकूमत पिटोनिया के वज़ीर आज़म यानी प्रधानमंत्री ने सेक्रेटरीट के लॉन में लगाया था। अब यह दरख्त अगर काटा गया तो इस बात का शदीद अंदेशा था कि हुकूमत पिटोनिया से हमारे ताल्लुकात हमेशा के लिए बिगड़ जाएँगे। मगर एक आदमी की जान का सवाल है, एक क्लर्क गुस्से से चिल्लाया। दूसरी तरफ़ दो हुकूमतों के ताल्लुकात का सवाल है, दूसरे क्लर्क ने पहले क्लर्क को समझाया। और यह भी तो समझो कि हुकूमत पिटोनिया हमारी हुकूमत को कितनी इमदाद देती है। क्या हम इनकी दोस्ती की खातिर एक आदमी की ज़िंदगी को भी कुर्बान नहीं कर सकते? शायर को मर जाना चाहिए, निसंदेह। अंडर सेक्रेटरी ने सुपरिटेंडेंट को बताया, आज सुबह वज़ीर आज़म बाहर मुल्कों के दौरे से वापस आ गए हैं। आज चार बजे महकमा खारजा इस दरख्त की फ़ाइल उनके सामने पेश करेगा। जो वह फैसला देंगे, वही सबको मंजूर होगा। शाम पाँच बजे खुद सुपरिटेंडेंट शायर की फ़ाइल लेकर उनके पास आया। सुनते हो? आते ही खुशी से फ़ाइल हिलाते हुए चिल्लाया। वज़ीर आज़म ने दरख्त को काटने का हुक्म दे दिया है और इस वाक़े की सारी बैनुल अक़वामी यानी अंतर्राष्ट्रीय ज़िम्मेदारी अपने सिर पर ले ली है। कल वह दरख्त काट दिया जाएगा और तुम इस मुसीबत से छुटकारा हासिल कर लोगे। सुनते हो? आज तुम्हारी फ़ाइल मुकम्मल हो गई, सुपरिटेंडेंट ने शायर के बाजू को हिलाकर कहा। मगर शायर का हाथ सर्द था, आँखों की पुतलियाँ बेजान थीं और चींटियों की एक लंबी कतार उसके मुख में जा रही थी। उसकी ज़िंदगी की फ़ाइल भी मुकम्मल हो चुकी थी। वो इस दुनिया को छोड़ चुका था। कितनी मार्मिक और हृदय को झकझोर देने वाली कहानी है ना? आखिर इस कहानी में ऐसा क्या है जिससे इसे पाठ्यक्रम से ही हटाना पड़ा? इससे तो आने वाली पीढ़ी को सीख मिलती कि आगे चलकर अगर वो इस पोस्ट पर पहुँचते हैं, इस प्रशासन का हिस्सा बनते हैं, तो ऐसा करने से एक बार वो इस कहानी को ज़रूर याद करते। लेकिन क्या कह सकते हैं ऐसी सोच के लोगों को जिन्हें अपने देश के भविष्य की तनिक भी परवाह नहीं है। अगर ये कहानी आप सभी को पसंद आई हो तो इस पर अपनी प्रतिक्रिया, अपनी राय अवश्य दें। धन्यवाद।